तो आप सभी को स्टेप्स तो पता चल गए। आइए अब हम स्टेप बाय स्टेप एक बार प्रैक्टिकल भी देख लेते हैं कि किस तरह से हमें Gel Polish Application करनी चाहिए और किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। क्या कॉमन मिस्टेक्स हैं जो आप करते हैं जनरल। फर्स्ट पॉइंट जो आपको याद रखना है, जब भी आप बेस कोट एप्लीकेशन करने जाएंगे आप क्लाइंट के हैंड को स्टेबल रखेंगे, सीधा रखेंगे। क्लाइंट का हाथ नीचे की तरफ नहीं होना चाहिए या टेढ़ा नहीं होना चाहिए। अगर आप बिगिनर हैं तो आप ट्राई कीजिए वन बाय वन फिंगर करें एंड क्योर करवाते जाएं। अगर आप एक साथ एक हाथ ले रहे हैं तो आप ध्यान रखेंगे कि मैक्सिमम अमाउंट जो आपके ब्रश में है वो सेंटर में आप लगाएंगे एंड then उसके बाद उसे स्प्रेड करेंगे। क्योर करवाने से पहले आप एक बात का ध्यान रखेंगे कि आप एक बार सारी फिंगर्स चेक करेंगे कि कहीं आपका जो बेस कोट है वो एक जगह जाके इकट्ठा तो नहीं हुआ है। नाउ 60 सेकेंड्स बेस कोट को क्योर करेंगे, उसके बाद gel polish application first coat. बहुत थिन कोट आपको देना है, मोटी लेयरिंग नहीं देनी है। सेम पॉइंट्स का ध्यान रखना है, क्यूटिकल्स एरिया में नहीं लगना चाहिए। बाय चांस लग जाए तो आप उसे पहले ऑरेंज स्टिक से क्लीन करेंगे, चेक करेंगे कि सारा अमाउंट एक जगह इकट्ठा तो नहीं हुआ है, नहीं तो क्या होगा ना, एक बम्प सा आपको दिखेगा। जहाँ पे भी आपका मटेरियल जाके इकट्ठा होगा, जिस भी डायरेक्शन में आपका हैंड होगा तो वो एक बम्प बन जाएगा अगर आप उसे क्योर कर देंगे तो। दिस इज ऑरेंज स्टिक, तो इसकी हेल्प से आप इस तरह से जो भी एक्स्ट्रा आपका बाहर हो जाए उसे क्लीन करेंगे। Now second coat of gel polish, same rules हैं और 60 सेकेंड्स के लिए आप इसे भी क्योर करेंगे, थिन लेयर देंगे। नेक्स्ट पॉइंट जो ध्यान रखना है कि आप इस लेयर को क्योर होने के बाद टच नहीं करेंगे। आप या आपका क्लाइंट इस लेयर को टच ना करे जब तक कि आप इसे परमानेंटली टॉप कोट से क्योर ना कर दें। टच करने से आपकी जो फिनिशिंग है वो हो सकता है कि ना रहे। लास्ट स्टेप, आप टॉप कोट अप्लाई करेंगे एंड आप ध्यान रखेंगे जो आपका फ्री एज एरिया है आप उसे सील करें ताकि आपका जो भी नेल पेंट है वो पील ऑफ ना हो। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी है तो please like, comment and subscribe my channel. Bell icon को हिट कीजिए and thank you for watching.